कक्षा दस के हिंदी विषय के अंतर्गत राम लक्ष्मण परशुराम संवाद के अंतिम चौपाई और दोहे को आज हम पढ़ेंगे। जब परशुराम ने अत्यधिक क्रोध दिखाया और विश्वामित्र के हृदय में ये बात आई कि मुनि तो बड़ा सी सरल समझ रहे हैं, इन्हें तो समझ ही नहीं आ रहा कि ये राम और लक्ष्मण हैं कौन। और इस पर वो मन में सोच रहे हैं, जब मुनि परशुराम ने कहा कि गुरु के ऋण से मैं मुक्त हो जाऊँगा थोड़े से कष्ट से ही, थोड़ा सा प्रयास करने से ही तो लक्ष्मण ने कहा, कहे लखन मुनि सील सुन तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। आपके सील गुण के बारे में संसार में कौन नहीं जानता। माता पिता ही उरिन भयनी के, गुरु ऋण रहा सोच बर जी के। माता पिता के ऋण से तो बड़े अच्छे से मुक्त हो गए, गुरु का ऋण सिर पे चढ़ा चला आ रहा है, इसकी चिंता हो रही है। सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, दिन चली गए ब्याज बड़ बाढ़ा। और वो भी आपको, आपने वो ऋण जो है गुरु का, शिव जो आपके गुरु हैं, उनके गुरु दक्षिणा का ऋण जो आपके ऊपर है, वो आपने मेरे सिर पे थोप दिया। और ये सोच रहे हैं कि बहुत दिन हो गए, उस पर ब्याज बढ़ गया है। ब्याज इंटरेस्ट को कहते हैं। तो इंटरेस्ट बढ़ गया, आपने इतने दिन से नहीं दिया, तब तो इंटरेस्ट भी लगेगा। अब आनी अव्यवहारिया बोली, तुरंत देऊं मैं थैली खोली। अब आप व्यावहारिक बोली पे आए हैं, आप बोलिए और मैंने थैली खोली, यानी आपको कंपनसेशन चाहिए। आपने जो धनुष टूटने का कंपनसेशन मांग रहे हैं आप कि आपके गुरु का धनुष टूट गया तो उसके बदले में आपको धन चाहिए, आप बोलिए तो सही, मैं अभी देता हूँ। और ये बात सुन करके सभा के लोगों को अच्छा नहीं लगा। इस तरह परशुराम से लक्ष्मण का बात करना सबको अनुचित लगा। सुनी कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। उन्होंने फरसे को सीधा किया और सभा जो है हाय हाय करने लगी। भृगवर परसु देखा बहु मोही, विप्र विचारी बचो नृपद्रोही। हे भृगु के सूत्र, आपके भृगु के पुत्र, आप जो मुझे फरसा दिखा रहे हैं, सो मैं तो ब्राह्मण समझ के मैंने राजा के द्रोही को, राजाओं के साथ शत्रुता रखने वाले जो आप हैं, आपको अब तक मैंने छोड़ा हुआ है। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े, द्विज देवता घड़े के बाढ़े। लगता है युद्ध भूमि में कभी आपकी वीर योद्धा से मुलाकात नहीं हुई है। सच ही कहा है, ब्राह्मण और देवता घर में ही सही रहते हैं, बाहर में उनका उतना महत्व तो नहीं होता है। और इस प्रकार जब लक्ष्मण ने कहा तो सभा के लोग कहने लगे, अनुचित कही सब लोग पुकारे, रघुपति सह नहीं लखन निवारे। सभा में जो लोग बैठे थे उन्होंने सबने कहना शुरू किया, बिल्कुल गलत, अनुचित, ये उचित नहीं है, लक्ष्मण को इस तरह नहीं बोलना चाहिए। और ये देख करके राम ने आंखों से ही लक्ष्मण को इशारा से चुप रहने को कहा।
लखन उतर आहुति सरिस, भृगवर कोप कृषान, बढ़त देख जल संबचन बोले रघुकुल भान। देखो इसमें उपमा अलंकार है। लखन उतर आहुति सरिस, भृगवर कोप कृषान, भृगु के पुत्र जो है परशुराम, उनका क्रोध जो है वो अग्नि के समान है। और उसमें लक्ष्मण का जो उत्तर है, उनके जो जवाब हैं, वो आहुति के समान है। घी, समिधा आदि जो डालते हैं हवन कुंड में, उसकी भांति है, जिससे आग बढ़ रही है। ये देख करके जल और आग को कौन ठंडा कर सकता है? जल। तो जल के जैसे शीतल वाणी में राम ने कहा, रघुकुल के भानु, रघुकुल के जो सूर्य हैं राम, उन्होंने कहा। आगे जो है रामचरित मानस में है, आपको मौका मिले तो आप इसे पढ़ के देखिए। और रामचरित मानस जो है वो सर्वोत्तम कृति है, जिसमें नैतिकता, सामाजिकता, व्यवहार, भक्ति हर चीज है। और उसी का एक प्रसंग था जो सिद्ध करता है कि क्रोध मनुष्य को इतना अंधा बना देता है कि वो सत्य को देख नहीं पाता, परशुराम नहीं देख पा रहे थे। और विनय जो है मनुष्य को महान बनाता है। राम के अंदर विनयशीलता थी, जबकि लक्ष्मण और परशुराम के अंदर विनय का अभाव था। यही बात दर्शाने के लिए ये उद्धृत है। इसको आप पढ़िए, प्रश्नों के उत्तर लिखिए, मैं भी भेजूंगी। धन्यवाद।